हेलो फ्रेंड बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल नॉटिफिकेशन गुरू में फ्रेंड आज के इस नॉटिफिकेशन में हम आपको बताने वाले हैं CBSC नई भरती 2019 के बारे में फ्रेंड CBSC ने जारी करतिया है फ्रेंड बारे में आज देंगे आपको सारी जानकारी साथ ही आपको दिखाएंगे CBSC के दौरा जारी क्या गया उफिशन नॉटिफिकेशन भी ताकि आप समसके इसकी पूरी जानकारी को और भर सके इस फॉर्म को तो फ्रेंड वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए बेल आइकन प्रेस करके ओल पर क्लिक कर लिजिए ताकि हमारे द्वार आई ही हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मौचे सबसे पहले और आप उसका लाब उठा सके तो फ्रेंट चले वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंट यहाँ पर आप देख सकते हैं CBSC नहीं परती 2019 में तो फ्रेंट यहाँ की जो आपकी वेकैंजिस हैं इसके अंदर वो आपकी वेकैंजिस होगी असिस्टेंस की, टरांस्लेटर की, असिस्टेंस सेकरेटर की, अकाउंटेंट, इस्टेनोग्राफ और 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 भी आन्डे विविवीड पतोब भरती है qualification की बात करें तो इसके दो जो minimum qualifications मांगी हुई है वो है आपकी बारवी, diploma, bachelor degree, master degree तो friends इन जो candidates बारवी पास है, diploma है, bachelor degree है, master degree उन्होंने कर रखा है वो इस form को भर सकते हैं और सबसे बड़ी बात किसी भी state से apply कर सकते हैं आप इंडिया के किसी भी state में रहते हों, आप इस form को भर सकते हैं form की जो last date है, वो 16 December है, 16 December तक आप इस form को भर सकते हैं link मैंने वीडियो के description में दे दिया है, वही salary की बात करें तो friends, इसके जो salary होगी, minimum salary अगर आप ध्यान दें, तो इसके minimum salary आपकी 20,000 के आसपास होगी friends, और वही maximum salary आपके 49,000 एक सोर पे है, साथ में कुछ great भी है तो friends, इसके सारी जानकारी को जानते हैं, बिलकुल अच्छे से step by step ताकि आपके सारे dot com clear कर सकें, और आप इस form को भर करके इसका lab उटा सकें तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं CBSC various post recruitment 2019 आ चुकी है friends, और इसके अंदर जो आपकी vacancies हैं, वो है Assistant Secretary, Analysis, Junior Translator, Stanographer और भी other post पर आपकी भरती है तो friends, इसे जारी किया है Central Board of Secondary Education ने तो friends, किसी भी प्रकार की, government job की updates के लिए, हमारी चैनल notification गुरू को जरू सबस्क्राइब कीजिएगा और bell icon प्रेस करके all पे click कर लिजेगा ताकि हमारे द्वारा आई वी हर वीडियो का notification आप तक पहुचे सबसे पहले और आप उसका lab उठा सके तो friends, आप देख रहे हैं notification गुरू तो चलिए करते हैं वीडियो को शरू तो friends, सबसे पहले बात कर लेते हैं CBSC के वेरिस पोस्ट की important dates की तो friends, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका जो आपका date होगा, वो starting होगा 15 November 2019 से और आपकी last date है 16 December 2019 यानि कि friends, इस mom को भरने के लिए आपकी पास पूरे 1 month का time है 15 November से 16 December तक आप इस mom को भर सकते हैं Link नीचे अप्लाई नाओ का वीडियो के description में दिया हुआ है तो friends, अप्लाई करने से पहले सारी जानकारी को step by step पहले देख लेते हैं तो friends, वहीं बात करें अगर इसके fee payment date की तो friends, यहाँ पर आप देख सकते हैं fee payment को last date भी 16 December 2019 है यानि कि 16 December तक आपको अपने सारे काम कर लेने हैं तो friends, जल्दी से इस वीडियो को share कर दीजएगा Facebook, Instagram, Twitter पर और सबसे पहले like कीजएगा तो friends, बात करें अगर admit card की और exam date की तो यह भी available soon है जैसे यह dates आएंगे तो हम आपको inform कर देंगे आप तक notification पहुंच जाएगा तो notification icon को press करके all पर click जुरूर कीजएगा ताकि हर update आपको मिलती रहे तो friends, बात करते हैं इसके application fees की तो friends, यहाँ पे आप देख सकते हैं जर्नल और OBC के जो candidates हैं उनके लिए group A post की जो fee होगी वो होगी 1500 रुपे और वही group B और C के लिए 800 रुपे का application fee यहाँ पे पे करना होगा जर्नल और OBC के candidates को वही बात करें SC, ST, Physical, Handicap, Female, Ex-Servicemen, Regular Service, Employees की तो इन सभी के लिए छूट है यहाँ पर इन्हें किसी भी candidates को कोई भी application form नहीं देना पड़ेगा कोई भी application fee यहाँ पे नहीं पे करना है ठीक है कोई भी आपको fees यहाँ पे नहीं लगेगा ठीक है, free of cost है SC, ST के लिए, Physical Handicap, Female, Ex-Servicemen, Regular Service Employee के लिए जो की government के ploy है तो फ्रेंट्स, free payment करने के लिए जो जर्नल और OBC के candidates है वो debit card, credit card, net banking, each alarm, SBI collect, IMPs से या फिर cash से payment कर सकते है बात करें अगर job location की तो फ्रेंट्स, यहाँ पे देखिए job location आपका all over India होगा all over India आप की posting हो सकती है वहीं बात करें age limit की तो फ्रेंट्स, यहाँ पे आप देख सकते है इसका जो age limit है minimum age limit इसके अंदर 18 साल की है और minimum age कम से कम 16 December 2019 तक आपकी complete हो जानी चाहिए अगर आप 18 AS के नहीं है तो आप इस form को मत भरिएगा क्योंकि बाद में आपका यह form cancel हो जाएगा वहीं बात करें maximum age limit की तो फ्रेंट्स maximum age limit की जो requirement है वो according to post है तो फ्रेंट्स यहाँ पे देखिए इसमें जो आपकी post है assistant psychiatrist की इसकी अंदर 40 साल की आयू तक के candidates इस form को भर सकते है वहीं बात करें analysis, senior assistance और accountant की तो उसके लिए 30 साल तक के आयू के candidates भर सकते है वहीं इस tenographer, junior assistant और junior accountant के लिए 27 साल के आयू तक के candidates इस form को भर सकते है कुछ candidates के लिए age में collection दिया है upper age limit का तो जो candidate SCST है वो 5 साल तक की extra आयू add करके भर सकते है यानि कि इसका जो maximum age limit अगर सपोज आगर आप assistant secretary की post के लिए भरना चाते है तो friends इसमें 40 साल है तो SCST candidates 45 years तक के candidates फर्म को भर सकते है उसी परकार OBC के 43 तक के candidates भर सकते है यानि कि 3 साल अपने maximum age में add कर देंगे जो कि आपकी post की maximum age होगी ठीक है वहीं बात करें नमर पोश्ट की तो यहाँ पर 357 vacancy है आपकी CBSC के अंदर all over post को मिला करके 357 vacancy है जिसके लिए आपको एक अच्छी खासी salary भी मिलेगी तो friends सारे details अभी हम आगे जानेंगे तो friends बात करते हैं CBSC various post recruitment online form 2019 की जिसके अंदर आपकी जो post आप वो है assistant secretary की analyst जूनियर ट्रांसलेटर एस्टानगराफर और भी other post direct recruitment होगा तो friends post wise vacancy के details को देखते हैं तो friends यहाँ पर आप देख सकते हैं group A की post ठीक है इसके अंदर group A की post के अंदर आपका पहला post आता है assistant secretary का जिसमें आपकी 14 seat है journal के लिए 8 seat है EWS के लिए 1 seat OBC की 3 seat और ST, SC के लिए 1 seat है अगली vacancy इसके अंदर आती है group A में आपकी assistant secretary IT field के लिए जो की general के लिए 4 seat है EWS की 1 seat है OBC की 1 seat है और ST की 1 seat है ठीक है और यहाँ पर आप देख सकते हैं total post आपकी 7 seat है वहीं अगली vacancy आती है आपकी analysis IT field की तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें total मिलाकर 14 seat हैं जो की आपकी general की 6 post है EWS की 2 है OBC की 3 ST की यहाँ पर कोई भी seat नहीं है और SC के लिए 3 post है मुई बात करें अगली vacancy group B post की तो इसके अंदर आपका आता है junior translator group B के अंदर junior translator है हिंदी की vacancy है 8 seat है इसके अंदर और general के लिए 5 EWS की कोई seat नहीं है यहाँ पर OBC की 1 seat है ST की 1 seat है और SC की 1 seat है total हमारे पास 8 vacancy है junior translator की वहीं बात करें group C post में तो यहाँ भी आप देख सकते हैं group C में आपकी 60 post reference 30 जदा vacancy है इसके अंदर 60 post है general की आपकी 26 seat है EWS की 8 है OBC की 15 seat है ST की 4 seat है और SC की 9 seat है total मिला करें हमारे पास 60 post हो जाती है आपकी senior assistance की वहीं बात करें stenographer की तो stenographer के लिए 25 seat है general की 13 seat EWS की 2 seat OBC की 6 post ST के लिए 1 और ST की 3 total 25 seat हैं आपकी stenographer post के लिए तो जिस भी post के लिए apply करना चाहते है उसकी vacancies को अच्छे से देख लिजेगा कि किस category में कितनी seat है वहीं बात करें accountant की तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी अंदर आपकी 6 post है general के लिए 2 EWS की 1 OBC की 2 ST की 1 seat है और SC के लिए यहाँ पे कोई भी seat नहीं है तो total हमारे पास 6 seat है accountant की post के लिए अगली vacancy है आपकी junior assistance की तो यहाँ पी आप देख सकते हैं इसमें आपकी 204 seat हैं जो की बहुत जादा vacancies है तो मैं आप से उमीद करूँँगा कि आप junior assistance की post को पहले target केजेगा तो इसमें देखिए general के लिए 85 seat हैं EWS की 20 seat हैं OBC की 54 ST की 15 और SC की 30 seat हैं total हमारे पास 204 vacancy है junior assistance की post के लिए वह ही junior accountant की vacancy है इसमें आपकी 19 seat है general की 8 EWS की 1 seat है OBC के अंदर 7 seat है ST की 1 और SC की 2 seat है pay scale की बात करें तो फैंस यहां पे देखिए different different post के लिए different different place के लिए यहां पे define किया हुआ है group A की जो vacancy होगी उसके लिए 15,600 से ले करके 49,100 तक की vacancy होगी जो के level 11 के according होता है और यह आपका CBSC के official notification में भी दिया हुआ है जो की अभी मैं आपको दिखाऊंगा वहीं बात करें group B की post की difference यहां पे आप देख सकते हैं इसमें आपको 9,300 से ले करके 34,800 तक की salary मिलेगी जो की level 10 के अंदर आता है वही group C की vacancy की बात करें तो यहां पर देखिए group C के अंदर 5,200 से ले करके 20,200 तक की salary बनेगी यह आपकी level 2 के according आता है तो यानि की CBC के अंदर एक बहुत ही अच्छा खासा यहां पर आपको salary देखनों के मिलेगा हर post के लिए तो जिस post के लिए आप apply करना चाहते हैं और जिसकी preparation कर रहे हैं उसके लिए भर दिलजीएगा तो फेंस यह तो बात हो गई पेस्केल की अब बात करते हैं educational qualification की तो फेंस यहां पर भी आप देख सकते हैं different different post के लिए different educational qualification के demand की होई है तो बात करें अगर assistant security की post के लिए तो फेंस यहां पर देख लिए assistant secretary की post के लिए graduation degree मांगा हुआ है from recognized university along with having work experience ठीक है यहां पर आपको graduation degree मांगा हुआ है चाहे आप किसी भी stream से हो तो वो आप भर सकते हैं लेकिन having work experience भी मांगा हुआ है as officer level post किसी भी officer level post पर आपका होना चाहिए experience ठीक है चाहे वो central हो state हो या फिर या फिर private organization में भी आपने किया हुआ है supervisors के work के लिए तो आप इस form को भर सकते हैं ठीक है level 10 के according आपकी salary होगी इसकी अंदर ठीक है जो भी candidates इस form को भरना चाहते हैं वो इसको भर सकते हैं बात करें other preferential criteria की तो इसकी अंदर जो master वाले candidates apply करेंगे जो candidates master degree के साथ public administration के साथ union कर रखा है master degree और उनके पास working knowledge है Hindi and English general awareness तो वो इस form के लिए पहले prepare के जाते हैं उनका selection होने के chances बहुत जादा हैं वो ही बात करें अगली vacancy की तो ये दिखिया assistant secretary की post है IT field के लिए तो इसमें ये आपका information technology का field हो जाएगा इसकी अंदर जो candidates B, B, T, C, S, M, C, M, C, I, T और M, C, Junior कर रखा है recognized institute से along with having experience certificate ठीक है जिनके पास experience होगा working का in development of online application using .NET technology SQL server visual basic .NET ठीक है जिनके पास computer की knowledge है उनके 0 से 3 साल का working experience हो अच्छी है with payment 3 से 6 year का service का ठीक है तो वो इस candidates के लिए eligible होंगे तो इसमें देखिए इसमें भी कुछ preference के टिकरिया दिया हुआ है यानि कि जिनके पास internet technology का experience है software engineering और web designing equivalent fields के अंदर आपका experience है तो आपको पहले prepare के जाएगा आपके chances भी बहुत दादा है इसमें selected होने के तो मैं आप से उम्मीद करूँगा friends जो eligible candidates है वो इस form कुछ जरूर भरें ऐसा नहीं है कि fee के कारण या अगर 15,00 रुपे fees है तो छोड़ दे आप इस form को जरूर भरिए अगर आपकी preparation बहुत अच्छी है तो इसके भरिए बाकी मैं आपको इसका syllabus वगर प्रोवाइट कर दूँगा ठीक है कोई दिक्कत नहीं है बात करते है analysis IT field की तो इसमें देखिए इसमें भी आपका b, b, tech, it, c, m, c, m, c, m, c मांगा हुआ है ठीक है चाहे m, c, i, t, ho या फिर सकते हैं analysis की post के लिए apply कर सकते है जो की IT का field है वही बात करें junior translator Hindi post के लिए तो फैस्ट यहाँ पे देखिए इसमें जो candidates post इसमें रखा है Hindi और English के लिए ठीक है किसी भी लग़े में किया हुआ हुआ है with Hindi and English as a main subject अगर आपका Hindi English as a main subject है translation का Hindi और English में तो अभी आप इस form को भर सकते हैं साथ इस 3-year का working experience in translation field वे इसर फार दिस्ट आपको 3 साल का experience भी होना चाहिए translation के field में तो friends अगली वेकेंसी है आपकी senior assistance की तो इसमें देखिए इसमें भी generation degree मांगी हुई है with 40 words per minute की typing speed के साथ ठीक है इन Hindi और English on computer and having computer knowledge भी होना चाहिए as Windows, HTML, Wave Design equivalent अगर आप हैं तो आप इस form को भर सकते हैं इसमें भी देख सकेए जिन candidates के पास DOEACC All Level का certificate with 3 years का experience है equivalent window उस candidates को पहले prepare किया जाएगा उनके भी chances बहुत जादा है senior जो आपका post assistant का इसके लिए apply कर सकते हैं बहुत अच्छी जॉब है ये भी अगली वेकेंस से आपके stenographer की है यानि कि जो candidates question degree कर राखे है with 80 word per minute in 10 minutes ठीक है आप 80 word per minute के इसाब से आप 10 minute के आपकी short end की speed होनी चाहिए ठीक है 50 minutes transaction in English 50 minute in Hindi तो आप इस form के लिए भर सकते हैं महीं अगली वेकेंसी आपके accountant की तो accountant में आप देख सकते हैं education degree in commerce बीकॉम अगर आपने कर रखा है तो आप इस form को भर सकते हैं with work experience as official in PSU central private state organization तो आप इस form के लिए भर सकते हैं अगर आपके पास work experience है किसे भी state private का हो या फिर government का हो तो आप इसके लिए eligible हैं आप भर सकते हैं बस यादर कि ए aggression होना चाहिए आपका बीकॉम से ठीक है अगली वेकेंसी आपकी junior assistance की तो जिसमें बारी पास के candidate से apply कर सकते हैं इस form के लिए जो भी बारी पास के candidate से वो भर सकते हैं साथ ही 35 word per minute की speed से आपकी typing speed होनी चाहिए ठीक है तो आप इस पेस्ट के लिए eligible हैं आप इसको apply कर सकते हैं अगली वेकेंसी आपकी junior accountant की इसमें आपका ग्रिशन डिगर in commerce मांगा होए बीकॉम साथ ही work experience होना चाहिए आपका accounts और audits फिल्ड के अंदर तो आप इस first के लिए apply कर सकते हैं तो friends अब बात करते हैं कि आपको कैसे apply करना है तो friends इस form को apply करने से पहले आपको इसको official notification को पढ़ना पढ़ेगा जिसका link मैंने video के description में दे दिया है आपको उसके official notification को पढ़ना पढ़ेगा और अभी मैं आपको दिखा भी दूँगा ठीक है तो इसको आपको पढ़ना पढ़ेगा सारे doubts को clear करने हैं और उसके बाद आपको इस form को भरना है 16 December 2019 से पहले पहले जब आप form को भरेंगे तो कुछ documents का आपको जुरौत होगी जिसमें आपके photograph और signature तो mandatory रहेंगे साथ ही कुछ और भी optional documents लगेंगे वो आप देख सकते हैं age proof का लगेगा experience certificate लगेगा pay slip लगेगी appointment letter जो भी आपका पिछले organization का था जहां जैसे experience मांगा हुआ है वहाँ पे आपको appointment letter भी देना पड़ेगा re-living letter, resume, matriculation, mark sheet वेगरा degree और diploma गर certificate जो भी आपके पास है card certificate और उसके पी WD certificate अगर आप physical level disability में आते हैं तो अब बात करते हैं कि selection कैसे होगा CBSC various post department का selection होगा वो आपका computer accessibility के test के अधार पर होगा तो इसके बाद आपका interview होगा फिर document verification होगा ये तीन level के बाद ही आपकी selection होगी CBSC के अंदर तो फिर्स उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी सारी जानकारी आप समझ चुके होगे तो फिर्स अगर आपको कोई doubt होता है तो इसके official notification को जरूर पढ़ लिजेगा लिंक नीचे वीडियो के description में दिया हुआ है ठीक है apply now का भी link दिया हुआ है तो सारी जानकारी इसमें provide की होई है वीडियो के description में आप उसे check कर सकते हैं अगर कोई query हो आपकी इस post के regarding तो आप हमें comment कर दिजेगा हम आपको इसका solution भी provide कर देंगे जो चीज़ नहीं समझ में आ रही होगी पूछ दिजेगा गलत form को fill up मत कीजेगा ठीक है बाकी आपको एक और जानकारी देना चाहूँगा वीडियो के description में आपको कुछ और भी government jobs के links मिल जाएंगे जो vacancies आपके current में भी चल रही है और जिनके dates बचे हुए हैं आप उस form को भी भर सकते हैं साथ ही हमारे वीडियो के description में आपको हमारे बहुत सारे links मिलेंगे उसको आप apply कर सकते हैं या फिर आप visit कर सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल notification गुरू में और अपने qualification के according job को सर्च कर सकते हैं लेटर अब्रेस के लिए हमारे चैनल को जरू सबस्क्राइब कर लिजेगा तो अभी के लिए मुझे इजादत दीजे मैं फिर में लूँगा एक नई vacancy के साथ तो अभी के लिए good bye